नमस्कार, Mohini ki kitchen में आपका स्वागत है। आज हम मटर को फ्राई करेंगे, जो खाने में बहुत टेस्टी और हेल्दी भी है। मार्केट में मटर खूब आ रही है तो हम मटर को फ्राई करेंगे। और कढ़ाई को गैस पे रख दिया है, कढ़ाई गर्म हो गई है और मैंने तेल भी डाल दिया है और ये मटर है, एक किलो मटर के दाने हैं और तेल गर्म हो गया है तो इसमें हम डालेंगे जीरा और इसके बाद हम थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग जीरा चटक गया है तो हम इसमें लहसुन और प्याज डालेंगे। तो एक प्याज है और तीन चार कलियाँ लहसुन की हैं और ये दो हरी मिर्च को डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को हम अच्छे से पका लेंगे, धीमी आंच पर पकाएँगे और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, इसके बाद हम डालेंगे ये दो गाजर हैं और एक शिमला मिर्च है। और इसके अलावा भी आपके पास जो पसंद हो, जो आपके पास हो, वो सब्ज़ियाँ डाल सकते हैं। तो मैंने इतनी ही सब्ज़ी डाली है। सब्ज़ी से और हेल्दी हो जाएगा मटर और खाने में भी और टेस्टी लगेगा। तो इस तरह से मैंने सब्जियों को फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम ये कुटी हुई अदरक को डाल देंगे, जो मैंने कूट कर डाला है। और आप चाहें तो पेस्ट डाल दें। और ये चौथाई चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर है और चौथी चम्मच से भी कम लाल मिर्च पाउडर है, जिसको हम डालेंगे और चला देंगे थोड़ा सा। इस तरह से हम मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं और धीमा कर देंगे गैस को और पाँच मिनट हो गए हैं और सब्ज़ी सॉफ्ट हो गई है। इसके बाद हम मटर को डाल देंगे। मटर भी एकदम मुलायम है तो जल्दी से पक जाएगा। तो इस तरह हम मटर, मसाले सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे नमक। तो नमक एक चम्मच से कम है, नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें।
अब हम अच्छे से चला देंगे और 10 मिनट के लिए ढकेंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं और हम देख लेते हैं, मटर पक गई है और थोड़ा सा पानी है तो इसको आँच को हम थोड़ा सा तेज करके इसको पानी को सुखा लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा पानी है इसमें, क्योंकि मटर मुलायम थी तो पानी इससे निकला है और मटर पूरी तरह से पक गई है। और ये देखिए मटर बनकर तैयार है खाने के लिए। तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें।